मैं चित्रा त्रिपाठी, अब से सिर्फ ABP NEWS पर। ABP NEWS आपको रखे आगे।
नमस्कार, मैं हूँ संदीप चौधरी। आज सीधा सवाल में बात करने वाला हूँ दंगों की, दंगों की आग की, चुनाव की, सांप्रदायिक तनाव की। और ये सब कड़ियाँ दरअसल जुड़ती हैं क्या? दंगे भड़क जाते हैं या दरअसल भड़काए भी जाते हैं? और यह सवाल किस लिए? देश में अगर मैं पिछले कुछ सालों के डेटा पर नजर डालूं तो एक वक्त तो ऐसा था हर दिन दो दंगे भी होते थे, अब एक दंगा हो रहा है, पर दंगे बदस्तूर होते रहते हैं किसी न किसी हिस्से, किसी न किसी इलाके में। ताजा उदाहरण है उत्तर प्रदेश के बहराइच शहर का। और इसमें एक और संयोग है, प्रयोग है, त्योहारों के वक्त। त्योहार का मतलब क्या होता है? भाईचारा, दिलों का मिलना होना चाहिए। भक्ति में लोग डूबे होते हैं, पर भाईचारा बढ़ने के बजाय बजाय कहीं ना कहीं सांप्रदायिक तनाव, समाज में दरार और चौड़ी होती दिखती है, हिंसा फैलती है, हत्या होती है। मूर्ति विसर्जन का कार्यक्रम था बहराइच में। एक पक्ष, हिंदू पक्ष, मूर्ति विसर्जन के लिए जा रहा था, गाजा बाजा बजाया जा रहा था, डीजे बजाया जा रहा था, जश्न का माहौल था, आस्था में डूबे लोग थे। अब वो हरदी इलाके से, ये यहां पर दूसरा समुदाय बहुल इलाका है, मुसलमानों का इलाका, वहाँ से होकर गुजरता है और नौबत आती है गोली चलने की। गोली चलती है और राम गोपाल मिश्रा नाम का एक शख्स, 22 साल की उम्र, 6 महीने पहले शादी हुई थी, जुलूस में देवी प्रतिमा के आगे चल रहा था और गोली इसे लगती है। अब ये गोली क्यों लगी? इसमें दोनों पक्ष के जो बयान आ रहे हैं उससे क्या एक मुकम्मल तस्वीर, एक खाका भी खिंचता है।
गोलीबारी में घायल हुए विनय मिश्रा ने ABP NEWS को बताया कि डीजे बंद कराने की कोशिश हो रही थी कि हम डीजे बजा रहे थे, वहां पर दूसरे समुदाय के लोगों ने कहा अरे डीजे बंद करो, ये क्या हो हल्ला मचा रखा है। अरे भाई, आस्था का सवाल है, आप मूर्ति विसर्जन के लिए जा रहे हैं, गाते नाचते जाएंगे। डीजे बंद नहीं हुआ तो पत्थर फेंकने शुरू कर दिए गए। एक और घायल सत्यवान मिश्रा ने बताया कि विसर्जन यात्रा पर घरों से पत्थरबाजी हुई, लेकिन जो muslim प्रत्यक्षदर्शी हैं उनके दावे अलग। अब्दुल हमीद कहते हैं कि गाना बंद करने को कहा गया क्योंकि उल्टे सीधे गाने बज रहे थे। अब आस्था के नाम पर आप हुड़दंग करने की इजाजत तो कोई नहीं देता कि जी उल्टे सीधे गाने बज रहे थे। मना करने पर वहीं पर जो विसर्जन में यात्रा में जुड़े लोग थे वो नीचे बैठ गए और वहां पर अब्दुल हमीद नाम के शख्स के घर की दीवार ही तोड़ दी। और रामगोपाल मिश्रा जो हरदी क्षेत्र के रेहुआ मंसूर गांव का निवासी है, इनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई। वो अब्दुल हमीद के घर पर जो हरे रंग का झंडा लगा हुआ था उसे उतारकर भगवा झंडा लगा दिया और घर में जिस तरह से घुसा तो अब्दुल हमीद के घर वालों ने गोली चला दी। सेल्फ डिफेंस में, आत्मरक्षा में। पर अब यहां पर कुछ सवाल हैं। दोनों पक्ष अपनी बात को सही साबित करने की कोशिश करेंगे, लेकिन यह विसर्जन यात्रा होनी थी तो पुलिस को, स्थानीय पुलिस को, खास एलआईयू को, लोकल इंटेलिजेंस यूनिट को तो पता होना चाहिए और किस रूट से जाएगी यह जानकारी भी थी। तो जो संवेदनशील इलाके हैं वहां से जाने की इजाजत क्यों दी गई? और डीजे अगर बज रहा था और वहां धरने पर बैठना पड़ा और पत्थरबाजी भी हुई थी तो पुलिस क्या कर रही थी? और कोई शख्स किसी के घर में घुसकर झंडा क्यों उतार रहा था? अब झंडे लगाने पे गोली चला दो, इस पे भी अपने आप में सवाल है। क्या बुरा लगेगा, क्या बुरा नहीं लगेगा गानों में, इस पर भी अलग-अलग राय हो सकती है। तो यही तो काम आता है प्रशासन का। सरकार किस लिए होती है?
इस तरह की नौबत ना आए। अब ADG law and order Amitabh Yash वहां पहुंच गए हैं और पिस्टल लेकर हाथ में सड़कों का मुआयना भी कर रहे हैं। डीजीपी भी आने वाले हैं, लेकिन यह एहतियात तो पहले भी बरती जा सकती थी। रह रहकर हिंसा हो रही है बहराइच में और इसमें आग में घी भी लगाया जा रहा है। राजनीतिक बयानबाजी शुरू हो जाती है जैसे ही ऐसे मसले आते हैं सामने। और फिर वही संयोग प्रयोग की मैं बात करूंगा कि उत्तर प्रदेश में 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव भी होने वाले हैं। यह संयोग है या कोई प्रयोग भी हो रहा है या दंगे का उपयोग हो रहा है राजनीतिक फायदे के लिए? ना संयोग है ना प्रयोग है, बस जी भड़क गया, भड़क जाते हैं दंगे। अब उसका सियासी इस्तेमाल, सियासी रोटियां सेकी जा रही हैं दंगे से भड़की आग में। अखिलेश यादव कह रहे हैं कि शासन की चूक की वजह से बहराइच की घटना हुई, लाउडस्पीकर पर क्या बजाया जा रहा था इसका ध्यान रखना चाहिए था। वोट की राजनीति के तहत बीजेपी ऐसी घटनाएं करा रही है। तो सुधांशु त्रिवेदी राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, राज्यसभा सांसद भी हैं बीजेपी के, वो कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री योगी ने कहा है कि सख्ती से निपटा जाएगा, लेकिन एक बात समझनी चाहिए, कुछ महीनों से किसकी ताकत बढ़ी जो भारत को कमजोर करना चाहती है? यह घटना उन्हीं शक्तियों का टूल है। इसे अब टूल किट बता रहे हैं। भाई सरकार आपकी, कांग्रेस और समाजवादी पार्टी करा रही है, ताकत किसकी बढ़ी है? सरकार तीसरी बार किसकी बनी है? यह भी अपने आप में सवाल है। अब इसमें आम आदमी कंफ्यूज होता है क्या? उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक हैं, वो कह रहे हैं ये साजिश है हमारी सरकार के खिलाफ, साजिश का पर्दाफाश होकर रहेगा। हर चीज में साजिश कर दी जाती है, करार दी जाती है, तो सरकार क्या कर रही थी, प्रशासन क्या कर रहा था? ठोक दो की नीतों वाली नीति वाली सरकार है, तो यहां पर ऐसे कोई गोली चलाने की हिमाकत, जुर्रत कैसे कर सकता है? केशव प्रसाद मौर्य दूसरे उप मुख्यमंत्री हैं, वो कह रहे हैं उत्तर प्रदेश की शांति और सौहार्द बिगाड़ने की कोई भी साजिश सफल नहीं होगी। मुख्यमंत्री तो कह रहे हैं बख्शा नहीं जाएगा। उधर प्रियंका गांधी वाड्रा कह रही हैं प्रशासन के निष्क्रिय होने की खबरें अत्यंत दुख दुर्भाग्यपूर्ण है। हम अपील करते हैं मुख्यमंत्री से कि त्वरित एक्शन लें, जनता को विश्वास में लें और हिंसा रोकें।
पर जनता को क्या विश्वास में लिया भी जा रहा है? यहां अहम सवाल आ जाता है। अब कुछ चिंतक हैं, कुछ लेखक हैं, कुछ इंटेलेक्चुअल्स हैं, और इसमें भी आपकी राय अलग-अलग हो सकती है। जिस तरह का राजनीतिक चश्मा आपने पहना हो, आप इन्हें इंटेलेक्चुअल्स भी मान सकते हैं या देश विरोधी ताकत भी मान सकते हैं। मैंने चश्मा तो लगा रखा है, पर यह आंखों का चश्मा है ताकि और साफ दिखे, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। इसीलिए कुछ इन चिंतकों की बात भी आपके सामने रखना चाहूंगा। अमेरिका के एक प्रोफेसर हैं, बहुत ही मशहूर हैं, पॉल ब्रास। इन्होंने एक अध्ययन किया, किताब लिखी the production of Hindu Muslim violence in contemporary India. आज के भारत में, आज के युग में हिंदू मुसलमान दंगे क्यों होते हैं भारत में, इनकी उत्पत्ति पर इनका यह मानना है कि इंस्टीट्यूशनलाइज्ड रायट सिस्टम्स हैं भारत में, संस्थागत तंत्र है, दंगा तंत्र है। इसमें राजनीतिक दल, कुछ कट्टरवादी सांप्रदायिक संगठन, अपराधी और पुलिस की मिलीभगत होती है। और यह सिर्फ बहराइच के लिए नहीं है, ये पहले जो सरकारें रही हैं इसमें सब राजनीतिक दल हमाम में नंगे हैं। यह किसी पार्टी विशेष की बात नहीं की जा रही है, तंत्र बने हुए हैं। और क्या इन्हें एक्टिवेट किया जाता है? और इसीलिए किसी भी दंगे में असल आरोपी कभी पकड़े ही नहीं दिखाई देते हैं कि कराए किसने, छोटी मछली चला जाता है जेल में। जैसे मुजफ्फरनगर दंगे हुए, अब मुजफ्फरनगर दंगे सितंबर 2013 में बासठ लोगों की मौत हुई, पचास हजार से ज्यादा लोग विस्थापित हो गए, पर बड़ी मछली पकड़ में आई क्या? मलियाना में भी यही हुआ। मैं सिर्फ उत्तर प्रदेश के उदाहरण दे रहा हूं, भागलपुर हो, किसी भी दंगों की आप बात कर लीजिए। और इसमें खूब जमकर राजनीति होती है, राजनीतिक रोटियां सेकी जाती हैं। आशुतोष वार्ष्णेय हैं, इन्होंने किताब लिखी ethnic conflict and civic life, Hindus and Muslims in India. जो हिंसा होती है सार्वजनिक जिंदगी में भारत में, खास हिंदू और मुसलमानों के रिश्तों पर उनका क्या कहना है? उनका कहना है, in order to maintain peace in a particular locality in spite of communal tensions, the civic engagement in between the communities must be intercommunal and not intracommunal.
मतलब तीज त्योहार आप मना रहे हैं तो हिंदू मुस्लिम साथ मनाएंगे तो कुछ नहीं होगा, हिंदू अलग मनाएंगे, मुसलमान अलग मनाएंगे, तनाव होना ही होना है, झगड़ा होना ही होना है। जैसे मुसलमान भी बहुत सारे युवा अति उत्साह में सिरफिरे हो जाते हैं, मुहर्रम में वो भी कलाबाजियां करते घूमते हैं और प्रवोक करने वाले वो नारे बुलंद करते दिखाई देते हैं। ये दोनों तरफ से तालियां बजती हैं। उसी का जिक्र आशुतोष वार्ष्णेय कर रहे हैं। फिर स्टीवन विल्किंसन है, इनकी किताब है वोट्स एंड वायलेंस, वोट और हिंसा, electoral competition and communal riots in India, चुनावी प्रतिस्पर्धा और सांप्रदायिक दंगे जो भारत में होते हैं, इनका आपस में ये कनेक्शन खोजते दिखाई दे रहे हैं। और इसमें एक खास बात इन्होंने कही, state governments protect minorities when minorities are an important part of their party's current support base. कुछ सरकारें अल्पसंख्यक तंजीमों को, समुदायों को बचाती हैं, संरक्षित करती हैं, क्योंकि वो उनके एक बड़े वोट बैंक होते हैं। अब जैसे मुजफ्फरनगर दंगों में समाजवादी पार्टी पर आरोप लगा कि मुस्लिम पक्ष पर रियायत बरती, ये दोनों तरफ मैंने कहा ना, ताली जो बजती है, दुखद पहलू जो है, क्यों होते हैं दंगे, क्यों होने दिए जाए दंगे, क्यों किसी को रोटी सेकने की इजाजत हम दें, क्यों एक राम गोपाल छह महीने पहले, अब आप देखिए छह महीने पहले शादी हुई है, बीवी विधवा हो गई, मां बाप का बाईस साल का लड़का चला गया। किसने उसके मन में ये बात भरी, भाई किसी का घर है, उसने कोई झंडा लगा रखा है, कोई राष्ट्र विरोधी झंडा नहीं है, हरा हमारे तिरंगे का हिस्सा है, आपको भगवा पसंद है, आप अपने घर पर लगाइए, दूसरे के घर पर क्या करने गए। और सवाल इसी कड़ी में यह भी जुड़ जाता है कि अब्दुल हमीद को इतना परेशान होने की जरूरत क्या थी कि गोली चलाने की नौबत आ गई। पर इसमें फिर अभी आजकल जो उदाहरण दिए जा रहे हैं बांग्लादेश के कि बटोगे तो कटोगे, एकजुट रहोगे तो साथ रहोगे, और बचाव तभी कर पाओगे जब एकजुट हो जाओगे, पुलिस के आने का इंतजार ना करिए। अब ये किस तरह की नसीहत दी जा रही है दोनों ही तरफ। असदुद्दीन ओवैसी भी यही बात कह रहे हैं, बीजेपी कह रही है कि असदुद्दीन, असदुद्दीन ओवैसी भड़का रहे हैं, ओवैसी उनके समर्थक इस पक्ष वाले कह रहे हैं कि नहीं, मोहन भागवत लोगों को भड़का रहे हैं। अरे हम भड़क क्यों रहे हैं? हम तो भारतीय हैं। अपने त्योहार अच्छे तरीके से खुशियों में मनाएं, एक दूसरे के गले लगें, भजन गाएं, मूर्ति विसर्जन करें, जो करना है करें और अपने घर जाएं। पर ये सिर्फ एक मृग तृष्णा, एक मिराज साबित हो रहा है क्या? इसी पर आज मैं चर्चा करने वाला हूं। ऐसे में आज का सीधा सवाल, दंगे से भड़की आग, किसके दामन पर दाग? और ये मैं सैंतालीस से अब तक की सब परतें यहां पर खोलना चाहूंगा। और यूपी में उपचुनाव, बहराइच में इसीलिए है तनाव।
ABP NEWS आपको रखे आगे।